नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अच्छे से ट्रेडिंग कर रहे होंगे और हर दिन अपनी गलतियों से सीख रहे होंगे और अगले दिन वो गलतियां नहीं कर रहे होंगे। आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे होंगे दो लाइनें, एक ग्रीन और दूसरी रेड। आखिर में क्या है ये, है ना? ये एक इंडिकेटर है दोस्तों, इंडिकेटर है एक। तो इस इंडिकेटर को ट्रेड कैसे करना है, जो मेन मुद्दा है कि इस इंडिकेटर को ट्रेड कैसे करना है। आइए, ये इंडिकेटर आपका पाँच मिनट और पंद्रह मिनट में बहुत तरीके से काम करता है। ऊपर की लाइन आपको सीधा-सीधा सपोर्ट बताती है, सॉरी रेजिस्टेंस बताती है, और ये नीचे जो लाल वाली लाइन है वो आपको रेजिस्टेंस मार्केट का बताकर चलती है उस टाइम फ्रेम के अंदर। जैसे पाँच मिनट है, अगर आप पंद्रह मिनट पकड़ लो, ये आपको ट्रेडिंग व्यू पर ही मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा। पाँच मिनट और पंद्रह मिनट पे बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। और दूसरी बात ये कि अगर कोई भी कैंडल इसके बाहर बन रही है, किसी भी लाइन के अगर बाहर बन रही है, ऊपर वाली लाइन के बाहर बन रही है या नीचे रेड लाइन के बाहर बन रही है, तो फिर उसको अंदर आना है। तो एक तरीके से वो आपको बाई और सेल का सिग्नल मिलेगा, जैसे आपको मिल रहा है यहाँ पे देखिए ग्रीन मिल रहा है, यहाँ पे रेड मिल रहा है, ठीक है। हालांकि <coughs> ये ग्रीन और रेड आपको हर जगह नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी आप इसको बहुत ही खूबसूरती के साथ यूज़ करते हो, कर सकते हो। बहुत ही खूबसूरती के साथ आप इसको यूज़ कर सकते हो। और पाँच मिनट पे, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से काम करता है। बहुत ही अच्छे ट्रेड देता है आपको, छोटे स्टॉप लॉस देता है, बड़े ट्रेड देता है। देखिए जैसे यहाँ पर, यहाँ पर इसने आपको ट्रेड दिया, इसी लाइन के ऊपर था आपका स्टॉप लॉस, और यहाँ से लेके आपको ये आपकी अगला टारगेट जो होगा यही लाइन होगी, अगला टारगेट जो होगा आपकी यही लाइन होगी। अगर मार्केट इसकी रेंज में है, अगर मार्केट की इसकी रेंज में है तो आप इससे ये भी कंसीडर कर सकते हो, ये भी खोज सकते हो कि मार्केट रेंज बाउंड है या किस तरीके का मार्केट है। स्टॉप लॉस आप हमेशा अगर इसके ऊपर रखोगे तो आप हमेशा मार्केट में सेफ रहोगे। अब इस इंडिकेटर को और इफेक्टिव कैसे बनाया जाए, तो मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बना बता के रखी हैं, उसी में से कोई एक चीज़ लगा लीजिए। उसमें से क्या लगा लीजिए, आर एस आई ही लगा लीजिए। लीजिए आर एस आई लगा देते हैं। मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, हमेशा मैं आपसे बोलता हूँ कि हमेशा तीन कंफर्मेशन से ट्रेड कीजिए।
लेकिन इस इंडिकेटर में आपके लिए दो कंफर्मेशन अपने आप चल जाएंगे, दो कंफर्मेशन से यहाँ पे आपका काम हो जाएगा। अब देखिए आपको यहाँ पर ट्रेड कैसे लेना था। आरएसआई आपकी यहाँ पे 80 के पास पहुँच चुकी है ओवरबॉट जोन में। यहाँ पर से जैसे आपकी मुड़ने लगे, मैंने आपको कई बार बताया ही ये बात कि यहाँ से अगर जैसे मुड़ने लगे तो आपको पता चल जाता है कि मार्केट अब डाउन साइड आएगा, क्योंकि 80 के ऊपर जाने की जो पॉसिबिलिटी होती है वो बहुत ही कम होती है। यहाँ पर आके इसने क्रॉस कर दिया, यहाँ पर आप ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस बयालीस हज़ार नौ सौ इक्यावन पर आपका ट्रेड, तिरालीस हज़ार के ऊपर आपका स्टॉप लॉस है। उसके बाद आप देखिए मार्केट यहाँ से यहाँ तक गया है। ये तो थी आपकी रेंज बाउंड की स्थिति। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपने यहाँ पे एंट्री ली है, यहाँ पर आपने एंट्री ली है और जहाँ पर ये इंडिकेटर एक तरफ झुक गया है, आप देखिए यहाँ पर जो ये इंडिकेटर है एक तरफ झुक गया है, तो इसका मतलब मार्केट अपना हायर लो बना रहा है, lower high, higher low, so higher low बना रहा है। ये हो गया, फिर ये हो गया, फिर ये हो गया। तो यहाँ पे आपको अपने ट्रेड को पकड़ के बैठे रहना है जब तक ये ट्रेड, देखिए आप यहाँ पर भी निकल सकते हो, यहाँ पर भी आप निकल सकते हो, यहाँ पे अच्छे खासे पॉइंट बनेंगे। यहाँ से अगर आप तिरालीस हज़ार पे एंट्री लिए हो तो यहाँ पे निकलने का मतलब तिरालीस हज़ार आठ सौ पे आप निकले हो, ठीक है। और देखिए अगर कोई कैंडल इस इंडिकेटर के बाहर बन रही है, आपको इस इंडिकेटर का झुकाव भी देखना है कि उसका झुकाव किस तरफ है। अभी इसका झुकाव नीचे की तरफ है, तो इसका मतलब आपको नीचे के ट्रेड लेने हैं, ठीक है, आपको नीचे के ट्रेड लेने हैं। अब यहाँ जहाँ, अब ये वाली, अब ये वाली सिचुएशन देखिए, हम लोग कल के मार्केट को देखते हैं। आप ये वाली सिचुएशन देखो, जहां पर ये एकदम पतला हो गया और किसी एक तरफ झुका है, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, तो इसका मतलब ये हो रहा है कि मार्केट उस तरफ ज़्यादा जाएगा, ज़्यादा जाएगा मतलब उस तरफ ज़्यादा गिरेगा या उस तरफ ज़्यादा बढ़ेगा। आप देख रहे हो इसी की लाइन को पकड़ के चल रहा है। फिर आप देखो यहाँ पर आया, फिर यहीं से आके ये गिरा मार्केट, मार्केट गिरा। कोई भी इंडिकेटर जो है वो प्राइस एक्शन के हिसाब से चलता है, कोई भी इंडिकेटर वो प्राइस एक्शन के हिसाब से चलता है। लेकिन इंडिकेटर का ये काम है कि आपको इंडिकेट करना कि मार्केट का रुख अभी किस तरफ है। इंडिकेटर का ये काम है मेरे दोस्त कि आपको इंडिकेट करना कि मार्केट का रुख किस तरफ है, है ना। आइए और पीछे चल के देखते हैं थोड़ा सा।
देखिए यहाँ पर टोटली मार्केट रेंज बाउंड है, लेकिन फिर भी आपको ट्रेड दे रहा है। अगर यहाँ पर आप ट्रेड लेते हो, इस लाइन के ऊपर है तो आप हमेशा सेफ हो। अगर मार्केट, देखिए यहाँ पे मार्केट पूरा फ्लैट है, इस वाले रेंज में मार्केट आपका पूरा फ्लैट चल रहा है, ठीक है। तो अगर आपने देर से भी एंट्री की है तो ये वाला ट्रेड आपको मिल जाएगा। स्कैल्पिंग के लिए ये वाला ट्रेड आपको मिल जाएगा। इसके भी पॉइंट्स अगर आप देखो तो 550 से 650, 100 पॉइंट है यहाँ पे, 100 पॉइंट दोस्तों है यहाँ पे। ऑप्शन में आप गिरा से गिरा भी ऑप्शन ले रहे हो, <coughs> गिरा से गिरा भी अगर आप एक ऑप्शन ले रहे हो तो आपको 50-60 पॉइंट तो मिलने ही मिलने हैं, ठीक है दोस्त। और भी मैं आपको टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर देखिए जो पिछले थर्सडे की जो एक्सपायरी थी, आप देखो कितनी वोलेटाइल एक्सपायरी थी, लेकिन इस इंडिकेटर ने बहुत तरीके से, मैं इस इंडिकेटर पे पिछले सात दिनों से मैं काम कर रहा हूँ, बैक टेस्टिंग कर रहा हूँ, और उस बैक टेस्टिंग में मैंने ये पाया है कि इंडिकेटर अच्छा काम कर रहा है और 70-75% से ऊपर इसका रिजल्ट निकल के आ रहा है। In terms of trade, trading में आपका जो मेरा जो मेन पॉइंट होता है ट्रेडिंग का सोचने का, एंट्री और स्टॉप लॉस। टारगेट तो मार्केट देगा, एंट्री और स्टॉप लॉस के मामले में मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंडिकेटर लग रहा है, नहीं मैं बैक टेस्टिंग के ऊपर कह रहा हूँ, मैं आपको अपनी जो मैंने बैक टेस्टिंग की है उसके बेसिस पे मैं बता रहा हूँ कि ये इंडिकेटर बहुत ही सही काम कर रहा है, बहुत ही सही काम कर रहा है। इसकी सेटिंग में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, इसको 500 ही रखना है, बैंडविड्थ को 8 ही रखना है, मल्टीप्लायर को 3 ही रखना है, सोर्स को क्लोज ही रखना है। इसकी सेटिंग में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। मार्केट अगर हरी लाइन के पास आ रहा है और नीचे की तरफ झुका है तो आप सेल का ट्रेड लेंगे। मार्केट अगर लाल लाइन के पास आ रहा है और ऊपर की तरफ उठा हुआ है तो आप बाई का ट्रेड लेंगे। आप देखो यहाँ पर देखो बैंड पतला हो चुका है, मार्केट इसी बैंड का, इसी लाइन का सपोर्ट ले लेके ऊपर निकल रहा है। आप देख रहे हो ये, ये पूरी चीज़ देख रहे हो, जहाँ पर एक तरीके से आप देखो तो ये आपकी एक तरीके से ट्रेंड लाइन भी बन रही है। तो इसी का सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर की तरफ निकल रहा है। ये इंडिकेटर बहुत ही खूबसूरती के साथ काम कर रहा है, बहुत तरीके से काम कर रहा है, बशर्ते आप इसको ट्रेड अच्छे से करो, बशर्ते आप इसको ट्रेड अच्छे से करो। पंद्रह मिनट पर भी ये काम करता है, लेकिन पंद्रह मिनट पे आपका स्टॉप लॉस मेरे मित्र थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। पंद्रह मिनट पे आपका स्टॉप लॉस जो है वो थोड़ा सा बड़ा होगा, लेकिन आपके टारगेट भी बड़े होंगे।
आप देखो इसमें पंद्रह मिनट में एक कैंडल इसके बाहर बनी है, जैसे ही अंदर आई आप यहाँ पे ट्रेड लो, नीचे आओ, अपनी एक कंफर्मेशन के लिए आर एस आई या हिलेगा मिलेगा लगा लो, एडवांस हिलेगा मिलेगा पे हम लोग अपनी टेस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। जैसे ही टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी आपको वो दे दिया जाएगा। बाकी उससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमारे नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। मैं ये चाहता हूँ आपसे कि आप इस इंडिकेटर को अपने चार्ट ट्रेडिंग व्यू पे लगाइए, ट्रेडिंग व्यू पर ही मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा आपको ये। आप अपने ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे लगाइए और आप इससे ट्रेड करने की कोशिश कीजिए। आप चाहें तो शुरू के सात दिन आठ दिन इसका बैक टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। आप चाहो तो आप शुरू के सात दिन आठ दिन आप इसका बैक टेस्ट कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो एक लॉट से इसमें बैक टेस्ट कर सकते हो। पेपर ट्रेड जो करना होता है, मेरे को जहाँ तक पता है पेपर ट्रेडिंग वोडिंग से कुछ नहीं होता है। जब तक आप अपनी इमोशंस पे कंट्रोल नहीं करोगे तब तक पेपर ट्रेडिंग में आपकी इमोशंस नहीं आएंगी। पेपर ट्रेडिंग में आपकी इमोशंस नहीं आएंगी मेरे दोस्त। सो मैं ये कहता हूँ आप एक लॉट से ट्रेड करो, बट करो। एक लॉट से ट्रेड करोगे तो आपकी इमोशंस आएंगी, इमोशंस आएंगी तो आप अपने ट्रेड को संभालना सीखोगे। देखिए जब पढ़ने के लिए इतनी सारी फीस दी है दोस्तों, तो इसके लिए भी तो फीस देनी पड़ेगी, इसके लिए भी फीस देनी पड़ेगी, ये आप समझ के रखो। इस इंडिकेटर के बारे में अगर आपको और भी कोई जानकारी चाहिए, <coughs> क्योंकि बहुत ही सिंपल इंडिकेटर है, मैं <coughs> मैंने बहुत ही सिंपली इसको समझा भी दिया है। इस इंडिकेटर के बारे में अगर आपको और भी इस टाइप की कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे नंबर पे आ, फ़ोन कर सकते हैं। मेरा नंबर मैं आपको दिखा दूं, यहीं कहीं पर था, ये कहाँ चला गया, कहाँ चला गया मेरा नंबर, ये रहा मेरा नंबर, ये रहा मेरा नंबर है eight five triple eight one eight four three four. आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हो। इंडिकेटर बहुत ही अच्छा है ये। टॉप पे आप, ये भी आपको नियर अबाउट टॉप के ही पास आपको बाई देगा, सॉरी <coughs> सेल देगा और बॉटम पे आपको बाई देगा। बस आपको इस पर प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है सर। एक चीज़ पे प्रैक्टिस करो और उसको पूरी तरीके से सीखो। एक चीज़ पे प्रैक्टिस कीजिए और उसको सीखिए। ऐसी मैं आपको हज़ारों स्ट्रेटजीज देने के लिए तैयार हूँ, हज़ारों टाइप के इंडिकेटर देने के लिए तैयार हूँ। देखिए प्राइस एक्शन के साथ काम करना बहुत ही मुश्किल है, हर आदमी के बस की बात नहीं है प्राइस एक्शन पे काम करना। लेकिन हर आदमी को अगर मार्केट का रुख थोड़ा सा भी मिल जाए तो वो ट्रेड कर सकता है। तो वही मार्केट के रुख के बारे में कि वो बुलिश होगा या बियरिश होगा, उसी को देने के आ, कोशिश में मैं आपको ऐसे ऐसे नए नए अच्छे अच्छे इंडिकेटर से इंडिकेटर्स को मैं ले आता हूँ अपने youtube वीडियोस में, जो आपको अच्छा करके दे। अगर जिन पे आप प्रैक्टिस करो तो वो उससे आपको अच्छा रिजल्ट मिले। अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा तो मुझे भी लगेगा कि हाँ मैंने सामने वाले को कोई अच्छी चीज़ दी जिससे वो अच्छा करने की कोशिश कर रहा है। इसी के साथ मिलते हैं मेरे मित्रों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए और अगर आपको बेसिक टू एडवांस कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। फरवरी से फीस बढ़े आएंगी तो फिर आपकी इच्छा है, आप ज्वाइन करना चाहें तो भी ठीक है, नहीं ज्वाइन करना चाहें तो भी ठीक है। मैं आपसे हमेशा ही जुड़ा हूँ, आपकी हेल्प के लिए हमेशा ही खड़ा हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।